नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी, अब ई श्रम कार्ड से भी आयुष्मान कार्ड घर बैठे ऑनलाइन बनना शुरू हो गया है। तो दोस्तों अगर आपके पास आयुष्मान कार्ड नहीं है और अगर आप आयुष्मान कार्ड को घर बैठे बनाना चाहते हैं सिर्फ 5 minut में, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेना है। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं कि ई श्रम कार्ड के पोर्टल से आयुष्मान कार्ड को कैसे बनाना है और कैसे डाउनलोड करना है। और जैसे आप आयुष्मान कार्ड को बना लेते हैं तो इस आयुष्मान कार्ड से सालाना का 5 लाख तक का मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। तो कैसे अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, सब कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ई श्रम कार्ड के पोर्टल से आयुष्मान कार्ड को घर बैठे ऑनलाइन खुद से बनाने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है ई श्रम, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है ई श्रम, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है गो टू मेन पेज के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ई श्रम कार्ड का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट के द्वारा अभी अभी एक नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है, वन स्टॉप सोल्यूशन। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है इस बॉक्स में, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पोर्टल पे लॉगिन करने के लिए यहाँ पे देखिए अपना आधार नंबर को टाइप करना है और यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, इनमें से किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे ओटीपी को हम सिलेक्ट करेंगे, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आधार कार्ड का कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अपडेट ई केवाईसी इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जो बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स पे भूल कर भी टिक आउट नहीं करना है। अगर इस बॉक्स पे टिक आउट करके अपडेट ई केवाईसी इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो फिर आपका ई श्रम कार्ड हमेशा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए ई श्रम कार्ड के नए वाले पोर्टल पे लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे सर्विस को यहाँ पे ऐड किया गया है। अब ई श्रम कार्ड से यहाँ पे जितना भी सर्विस दिया गया है सभी सर्विस का आप बेनिफिट उठा सकते हैं। दोस्तों अगर आप आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं ई श्रम कार्ड के पोर्टल पे आकर, तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे जो दिया गया है हेल्थ के ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। और दोस्तों अब यहाँ पे देखिए आयुष्मान कार्ड को अप्लाई करने का यहाँ पे सर्विस अवेलेबल हो गया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दिया गया अप्लाई के ऑप्शन। और दोस्तों अप्लाई करने से पहले आपको इसके बारे में एलिजिबिलिटी को भी चेक करना होगा कि कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कितना बेनिफिट मिलने वाला है। इसको जानने के लिए यहाँ पे दिया गया आई आइकन वाले जो ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए इसका पूरा यहाँ पे अबाउट सेक्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आकर सही तरीके से रीडिंग कर लेना है। अगर इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब यहीं से आप घर बैठे आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आयुष्मान कार्ड अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दिया गया है थ्री लाइन के ऑप्शन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है PMJAY, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एम आई एलिजिबल के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का एक पोर्टल ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए इस पोर्टल पे लिखा हुआ है अब आयुष्मान कार्ड बनाना हुआ और भी आसान। तो अगर आप खुद से आयुष्मान कार्ड को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे बेनिफिशियरी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट रहने देना है। इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है PMJAY, इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट रहने देना है। तो चलिए इस प्रकार से हम सेलेक्ट रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सेलेक्ट करना है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अपना स्कीम के नेम को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा PMJAY, इस वाले स्कीम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है, जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सर्च बाय, तो सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सर्च करने के लिए तीन ऑप्शन दिया गया है, तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं आधार नंबर। उसके बाद यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है।
उसके बाद जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों उसके बाद फिर स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देखिए आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में जितना भी फैमिली का नाम होगा इस प्रकार से यहाँ पे नाम देखने के लिए मिल जाता है। और अगर आपका आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में नाम नहीं है और अगर आपके पास राशन कार्ड है दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए राशन कार्ड में जितना भी मेंबर्स का नाम है, यहाँ पे देखिए राशन कार्ड में जितने भी मेंबर्स का नाम है सभी मेंबर का नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और ऊपर में आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में जितना भी मेंबर का नाम है इस प्रकार से यहाँ पे मेंबर्स के नाम देखने के लिए मिल जाता है। ऐसे आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरा राशन कार्ड का प्रकार है PHH ration card. Apply करने के लिए इस साइड में चले आना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जिसका जिसका आयुष्मान कार्ड बना हुआ है यहाँ पे अप्रूव वेरीफाइड देखने के लिए मिल जाता है। और जिसका आयुष्मान कार्ड बना हुआ नहीं है तो यहाँ पे देखिए अप्लाई करने के ऑप्शन दिया गया है, यहीं पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम किसी एक फैमिली के यहाँ पे अप्लाई करके दिखाते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा वेरीफाई, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, डाउन करना है, बॉक्स पे टिक आउट करना है, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है। दोस्तों इस पोर्टल पे जो मोबाइल नंबर से आप लॉगिन किए हैं उस नंबर पे भी एक ओटीपी को सेंड किया गया है। तो आधार ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है, मोबाइल ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। तो हमने यहाँ पे देखिए ओटीपी को टाइप कर लिए हैं। उसके बाद ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए ई के वाई सी करना होगा। ई के वाई सी करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे मेंबर के नेम को सिलेक्ट करना है। जिस मेंबर में आप ई के वाई सी कर रहे हैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ई के वाई सी करने का तीन ऑप्शन। तो जिससे करना चाहते हैं यहाँ पर सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे हम आधार ओ टी पी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कॉन्सनेट का एक पेज ओपन हो जाता है। क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और जो मोबाइल नंबर से इस पोर्टल पे लॉगिन किए हैं उस मोबाइल नंबर पे भी एक ओटीपी को सेंड किया गया है। तो आधार ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है, मोबाइल ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे अपना लाइव फोटो को क्लिक करना है, उसके लिए कैमरा के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए कैमरा ओपन हो गया है। अब यहाँ पे अपना एक लाइव फोटो को यहाँ पे कैप्चर कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए मैचिंग स्कोर देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि आधार कार्ड का डिटेल्स और राशन कार्ड के डिटेल्स, अगर आप राशन कार्ड से बना रहे हैं तो राशन कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे दिखने के लिए मिलेगा और अगर आयुष्मान कार्ड के लिस्ट के माध्यम से बना रहे हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि आधार कार्ड का डिटेल्स और आयुष्मान कार्ड का डिटेल्स कितना परसेंट मैच कर रहा है, यहाँ पे परसेंटेज देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद ओटीपी को टाइप करना है। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। जो राशन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ होगा वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, पर इसको हटाकर अगर आप आधार कार्ड वाला डेट ऑफ बर्थ रखना चाहते हैं तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली के साथ क्या आपका रिलेशनशिप है यहाँ पे सिलेक्ट करना है। एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है।
यहाँ पे अपना ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट करना है, विलेज को सिलेक्ट करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों यहाँ से आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई हो जाता है। अगर आपका डिटेल्स 80% मैच कर रहा है, 80% से अगर ज़्यादा मैच कर रहा है तो तुरंत का तुरंत अप्रूव हो जाता है। उसके बाद इस प्रकार से आयुष्मान कार्ड यहाँ पे अप्रूव हो जाता है। और इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर जो डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं पीडीएफ में इस प्रकार से आयुष्मान कार्ड यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। तो इस तरीका से अब आप घर बैठे आयुष्मान कार्ड को बना सकते हैं।